नमस्कार, कैसे हैं आप? वैकल्पिक चिकित्सा में मैं Nirdosh Kaushik आज आपको yagya थेरेपी के अंतर्गत बताऊंगी charm rog की विशेष सामग्री। कि charm rog में हमें कौन सी सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। दाद, खाज, खुजली, किसी भी प्रकार की एलर्जी है तो आप चोम चोपचीनी, नीम के फूल या पत्ते, चमेली के पत्ते, दारू हल्दी, कपूर, मेथी दाना, पद्माख, मेहंदी पत्र, चकोड़, चक्रमर्द के बीज और अजवाइन। इसके अलावा अजवाइन लेंगे आप। इन सभी नौ चीजों के साथ अजवाइन बिना पिसी हुई मिलाएंगे, बाकी नौ चीजों को हम पीस लेंगे, जौकुट कर लेंगे जैसे हवन की सामग्री होती है। और इस सामग्री का प्रतिदिन प्रातः काल सूर्य गायत्री के मंत्र के साथ हवन करेंगे। निश्चित रूप से आपकी दाद, खाज, खुजली, एलर्जी सात दिन के अंदर छू हो जाएगी। इसी नौ सामग्रियों का चूर्ण बना लें, अजवाइन ना डालें बीच में। उस चूर्ण को आप ताजा जल से सुबह शाम ले सकते हैं, वरना तो ये yagya किया हुआ जो आपका इलाज है ये पूर्ण रूप से कारगर है। खटाई, तेल भुने हुए सबका परहेज करें, ये चीज ना खाएं जितने दिन आप हवन करें या इस सामग्री को लें। अब देखिए मैं आपको बताती हूँ सूर्य गायत्री मंत्र। ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। इस मंत्र से आप प्रातः कम से कम 40 नहीं तो 108 आहुतियां प्रतिदिन देंगे तो सात दिन में आप देखेंगे आश्चर्यजनक लाभ होगा। ये मंत्र यदि आपको बड़ा लगता है तो ओम आदित्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, इसके जाप से भी आप हवन कर सकते हैं। और यदि इनमें से दोनों ही नहीं याद होते या नहीं करना चाहते तो गायत्री मंत्र सबको याद है, गायत्री मंत्र से भी आप प्रातः काल इसका हवन कर सकते हैं। भयानक से भयानक charm rog ठीक हो जाता है। ये मेरा अपना आजमाया हुआ नुस्खा है। आज की श्रृंखला में इतना ही, कल फिर मिलते हैं। नमस्कार।